दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि Dream11 में आप अपना टीम किस तरह से बनाओ ताकि हर मैच आप विन कर सको, हर मैच में rank1 आ सको और एक अच्छा जो है पैसा जीत सको वहां से। देखिए, Dream11 में बहुत सारे लोग कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हैं लेकिन वो कभी जीत नहीं पाते हैं। उसका मेन कारण ये है कि आप जब टीम बनाते हो तो उसमें जो है आपको टीम बनाने का जो तरीका है वो मालूम नहीं है, उसमें कैसे प्लेयर सेलेक्ट करना है वो आपको मालूम नहीं है, कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है वो आपको मालूम नहीं है। अभी मैं जो आपको तरीका बता रहा हूँ आप उसको फॉलो कीजिए और जो भी चीज़ बता रहा हूँ उसको ध्यान से देखिए। अगर फॉलो करोगे तो हर मैच में जो है आप rank1 लाओगे और हर मैच में अच्छे पैसे जीत पाओगे। चलिए सबसे पहले मैं Dream11 का mobile app ओपन करता हूं और आपको जो है स्टेप बाय स्टेप सारा जानकारी यहां देता हूं। सबसे पहले हम Dream11 ऐप को ओपन करेंगे। सबसे पहला बात कि आप वही मैच खेलना जिसमें लाइनअप्स आउट आ गया है। इसका मतलब ये होता है कि Dream11 आपको बता देता है कि कौन-कौन से प्लेयर अभी खेलने वाले हैं। जब आप इसको ओपन करोगे वहां प्लेयर के सामने अनाउंस्ड, अनाउंस्ड लिखा रहता है। इसका मतलब कि वो प्लेयर अनाउंस हो चुके हैं, मतलब उनको सेलेक्ट करोगे तो वो आपके जो मैच है उस मैच में खेलेंगे, जिससे कि जब भी वो कोई भी एक्टिविटी करेंगे, कैच करेंगे, विकेट लेंगे तो सारे पॉइंट्स आपके जुड़ेंगे। बहुत बार ऐसा होता है कि हम कोई प्लेयर सेलेक्ट करते हैं, वो नहीं खेलता है तो फिर हमारा पॉइंट जुड़ता नहीं है, जिससे हमें बहुत ज़्यादा लॉस झेलना पड़ता है। इसका टाइम आउट हो चुका है 0 सेकेंड, तो हम जो है नीचे चलते हैं और कोई दूसरा मैच देखते हैं। यहाँ पर देखिए एक मैच है, अभी 48 मिनट है। यहाँ पर, यहाँ पर सारी सारी सनराइजेज वैले हाइकर दोनों के बीच में है, तो यहाँ पर हम इसको क्लिक करते हैं।
देखिए, ये बात बिल्कुल सही है कि आज Dream11 से लोग डेली लाखों रुपए कमा रहे हैं, लेकिन दुनिया में और भी बहुत सारे तरीके हैं पैसे कमाने के। इसके लिए मैं आपको रेकमेंड करूंगा Kuku Fm app. Kuku Fm app India का लीडिंग ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है। गूगल प्ले स्टोर में इसको 4.5 प्लस का रेटिंग मिला हुआ है। 4000 से ज़्यादा रियल ऑडियो शोज़ लाइब्रेरी का भंडार है। Kuku Fm ऐप का एकमात्र उद्देश्य है आपके लाइफ को सही दिशा में ट्रांसफॉर्म करके उसको अच्छा बनाना ऑडियो लर्निंग के माध्यम से।
Kuku Fm के द्वारा आप ऑडियो बुक्स, बुक समरीज और कोर्सेज अपने रीजनल लैंग्वेज में सुन सकते हो, कहीं भी कभी भी। अगर आपको ज़्यादा अर्निंग करना है तो मैं कुछ ऑडियो बुक्स आपको रेकमेंड कर रहा हूँ, इसको Kuku Fm ऐप पर जाकर ज़रूर सुनें।
दोस्तों, यह एक मेड इन इंडिया ऐप है। दोस्तों, अक्सर लाइफ में अनलिमिटेड चीज़ें कम पैसा और कम टाइम में मिल जाए, यह बहुत मुश्किल से होता है। कभी आपने सोचा है कि मोटिवेशन, नॉलेज, इंफॉर्मेशन अगर सभी आपको अनलिमिटेड एक ही जगह पर मिल जाए तो कितना समय का बचत होगा, कितने पैसे का बचत होगा। अपने लाइफ को बदलने का पावर सिर्फ और सिर्फ नॉलेज से ही आ सकता है, लेकिन अपने लाइफ में वो कदम उठाने में हम बहुत देर कर देते हैं। तो दोस्तों, Kuku Fm लाया है इसका सोल्यूशन। यहाँ अनलिमिटेड नॉलेज बहुत सारे कैटेगरी में प्राप्त कर सकते हो, जैसे कि motivation, biography, Bollywood, science, history और बहुत कुछ। और सबसे अच्छी बात, यहाँ पर 50% का डिस्काउंट कंपनी की तरफ से मिल रहा है। आपको केवल एक सौ निन्यानवे रुपये में ईयरली सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा, जिसका ओरिजिनल प्राइस 399 है। और दोस्तों, यह जो ऑफर है लिमिटेड टाइम के लिए है, केवल 23 मई से 31 मई तक इसका बेनिफिट लीजिए। Coupon Code आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, इसका फ़ायदा उठाइए। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक और Coupon Code भी डाल दूंगा, आप वहां से भी इसको देख सकते हो। चलिए लौटते हैं अपने वीडियो के ऊपर।
हालांकि इसका लाइनअप आउट नहीं हुआ है, लेकिन समझाना तो पड़ेगा आपको। तो यहाँ पर हम लोग cricket क्रिएट जो टीम है इसको क्लिक करेंगे। यहाँ पर विकेट कीपर है, 1 से 4 विकेट कीपर। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सेलेक्टेड बाई है। अगर आप इसको क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको दिखाता है कि कितने लोगों ने इसको सेलेक्ट किया है, परसेंटेज में ये दिखाएगा 95.5% लोगों ने इसे सेलेक्ट किया है। तो एक आपको अंदाज़ा लगता है। मान लीजिए हम इसको ही सेलेक्ट कर लेते हैं यहाँ पर। यहाँ देखिए प्लेयर के बगल में आई है, अगर आई को क्लिक करोगे तो प्लेयर के बारे में सारा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलता है। तो ये जरूर देखिए, इससे आपको समझ में आएगा कि इस प्लेयर को सिलेक्ट करना चाहिए या नहीं। पूरी जानकारी आपको यहाँ पर मिलती है। उसके बाद बैक कर सकते हो। फिर बैटिंग में हम लोग जाएंगे। बैटिंग में जो भी प्लेयर्स है तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि यहाँ पर क्या लिख रहा है, अनाउंस्ड, अनाउंस्ड, ठीक है। तो इसका मतलब है कि Dream11 आपको बता रहा है कि ये प्लेयर खेलेंगे। तो ये बहुत खुशी की बात है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब आप टीम बना लेते हो तो कुछ प्लेयर्स उसमें नहीं जब खेलते हैं तो उस प्लेयर से आपको कोई पॉइंट ही नहीं मिलता है। तो इस ये फ़ायदा ये है कि जब भी अनाउंस्ड होगा तो उसको आप चूज करो, जिससे कि आपको वो प्लेयर का पॉइंट्स लॉस नहीं होगा। तो हम यहाँ पर मान लीजिए इसको ही सेलेक्ट कर ले रहे हैं यहाँ पर, और यहाँ पर देखिए इसका क्रेडिट है, इसके पॉइंट्स है, कितने पॉइंट्स जो है अभी तक इस प्लेयर ने बनाए हैं। तो उस, उससे भी एक अंदाज़ा मिलेगा कि हमको इस प्लेयर को परफॉर्मेंस वाइज जो है चूज करना चाहिए या नहीं। इसके क्रेडिट्स हैं, और आपको पता है कि आपके पास 100 क्रेडिट होते हैं प्लेयर को सिलेक्ट करने के लिए, उसमें से ही आपको चूज करना है। तो हम कुछ प्लेयर को यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं, मान लीजिए तो हम अनाउंस अनाउंस वाले को ही लेंगे। इसके बाद हम ऑलराउंडर में आएंगे, उसके बाद ऑलराउंडर को भी आपको सिलेक्ट करना है। मान लीजिए इसको हम सिलेक्ट कर लिए, ठीक है। और फिर जो है बॉलर में जाएंगे तो यहाँ पर भी हमको सेलेक्ट करना है तो हमने सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आप यहाँ पर कंटिन्यू बटन है, इसको क्लिक करोगे और क्लिक करने के बाद जो है आपको मैं बता दूं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन बिल्कुल सोच समझ के आपको चूज करना है। आप देखो अच्छी तरह से टाइम लेके कि किसको चूज करें, क्योंकि कैप्टन को दो गुने पॉइंट मिलता है, डबल पॉइंट, और वाइस कैप्टन को डेढ़ गुना पॉइंट मिलता है। जो भी उनको पॉइंट मिलेगा सीधे डबल हो जाएगा। तो इससे आप पूरा का पूरा मैच जो है बिल्कुल rank1 पर आ सकते हो, ठीक है। तो आप चूज करें कि आपको क्या लेना है। मान लीजिए हमने एस पास्कल को लिया और कैप्टन, ठीक है। और यहाँ पर जो है मान लीजिए कि हम किसको ले लें, हम मान लीजिए यहाँ पर जे मिंगो है, इसको सेलेक्ट कर ले। मैं सिर्फ सिखा रहा हूँ, दिमाग तो आपको लगाना पड़ेगा। और उसके बाद यहाँ पर सेव टीम है, सेव टीम को क्लिक कर देना है। और एक वेबसाइट है, अगर आप Dream11 खेलते हो तो आपको cricket का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, sports का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, इसलिए मैं वेबसाइट आपको रेकमेंड कर रहा हूँ। आप इस पर आके सारे न्यूज़ पढ़ा करो, प्लेयर्स के बारे में जानो, आपको बहुत अच्छा आइडिया हो जाएगा इसको न्यूज़ पढ़ने से। और फिर जो है आप एक अच्छा बहुत बेहतरीन टीम बना पाओगे। तो टीम आपका ये बन चुका है और यहाँ देखिए my team के अंदर में जो आपने टीम बनाया वो तो आपका बन चुका है। कभी भी आपको लगता है कि हमने जो है प्लेयर सेलेक्ट अच्छा नहीं किया है तो एडिट का बटन है, इसको आप एडिट कर सकते हो। यहाँ देखिए इसको क्लिक कीजिए एडिट को, और यहाँ पर आपने सारे प्लेयर को आप चाहो तो फिर से चूज कर सकते हो अगर आपने गलती चूज कर लिया है, ठीक। चलिए तो अभी हम चेंज नहीं करते हैं, हम कंटिन्यू को क्लिक करते हैं और वही कैप्टन वाइस कैप्टन रहेगा। टीम को सेव कर देते हैं, हमारा टीम सेव हो गया। अब यहाँ पर जो है हमारा जो कॉन्टेस्ट है हम इसको क्लिक करेंगे और यहाँ देखो बहुत सारे कॉन्टेस्ट आपको मिलेंगे। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे कि ये देखिए बड़े-बड़े कॉन्टेस्ट हैं 2 करोड़ वाले, तो यहाँ पर आप 20 अपना टीम बना के एंट्री कर सकते हो। देखो क्या लिखा हुआ है, अप टू 20, मतलब आप जो है अकेले टोटल अपना 20 टीम बना सकते हो। तो आपने एक टीम तो यहाँ बना लिया है, ठीक है, लेकिन आप चाहो तो यहाँ क्रिएट करके आप फिर से दूसरा टीम बना सकते हो, उसका कैप्टन वाइस कैप्टन आप चाहो तो दूसरा भी रख सकते हो, ठीक है। तो बड़े कॉन्टेस्ट जो होते हैं जिसमें कि 20 टीम तक अलाउड होता है, उसमें आप अपने 20 टीम भी खड़े कर सकते हो। सबका एंट्री फी 49 रुपीज़ जो है आपको देना पड़ेगा, ठीक है। उसके अलावा जो भी ये तो बड़े-बड़े आपके कॉन्टेस्ट हैं जिसमें कि बहुत सारे लोग, लाखों लोग जो है इसमें भाग लेते हैं, लाखों टीम भाग लेते हैं, लेकिन अगर आपने अच्छा टीम बनाया है तो आपको जीतने से कोई रोक नहीं सकता है, ठीक है। आपको rank1 आने से कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। तो बाई लक, अगर आपका लक अच्छा है और टीम अच्छा बनाया तो आप बिल्कुल जीतोगे। दूसरा बात कि मैं आपको एडवाइस दूंगा कि अगर आपको बड़े में नहीं खेलना है तो छोटे में आप खेल सकते हो। क्यों? क्योंकि बड़े में तो बहुत ज़्यादा टीम्स होते हैं, इसलिए इसमें थोड़ा जीतने का जो है आपका संभावना थोड़ा कम होता है, ठीक है। लेकिन अच्छे टीम वालों के लिए कोई दिक्कत नहीं है, वो तो जीतेंगे। बाकी अगर आप छोटे कॉन्टेस्ट जिसमें दो स्पॉट हो, चार स्पॉट हो, दस स्पॉट हो, उसमें अगर आप ज्वाइन करोगे तो उसमें जीतने का ज़्यादा चांसेस होता है, क्योंकि उसमें टीम कम होते हैं, ठीक है। और अगर आपने थोड़ा सा भी अच्छा टीम बनाया है तो आप उसमें जीत सकते हो। कभी भी अंधाधुंध टीम ना बनाएं, कभी भी अंधाधुंध कॉन्टेस्ट ज्वाइन ना करें। आप अपने आप को पहचानिए कि आपने कैसा टीम बनाया है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको अपने कॉन्टेस्ट को ज्वाइन करना चाहिए। चाहो तो यहाँ से फिल्टर भी लगा सकते हो। फिल्टर लगा के आपको कितने एंट्री वाले चाहिए, कितने टीम्स वाले चाहिए, वहाँ पर आप सॉर्टिंग कर सकते हो, ठीक है। मान लीजिए आपको एक से पचास रुपये वाले एंट्री वाले चाहिए तो आप इसको सेलेक्ट करके अप्लाई कर दीजिए, केवल वही कॉन्टेस्ट आ जाएंगे और आप यहाँ पर फिल्टर करके देख सकते हो वही कॉन्टेस्ट और जो है इसको में आप ज्वाइन कर सकते हो। अब मान लीजिए हमें ज्वाइन करना है कॉन्टेस्ट ये ट्वेंटी वन रुपये वाला, तो हम क्या करेंगे, इसको हम क्लिक कर देंगे इसके ऊपर में, ठीक है। इसके ऊपर में क्लिक करने के बाद जो है मेरे पास कैश बोनस है तो हमको कुछ देना नहीं पड़ेगा, तो हम यहाँ ज्वाइन कॉन्टेस्ट कर देते हैं। इसके बाद ट्वेंटी वन को फिर से क्लिक कर देते हैं और हम ज्वाइन हो जाते हैं। आप देख सकते हो माई कॉन्टेस्ट में एक आ गया, मतलब एक कॉन्टेस्ट हमने ज्वाइन कर लिया। आप चाहो तो मल्टीपल कॉन्टेस्ट में भी भाग ले सकते हो और मल्टीपल टीम भी बना सकते हो, ठीक है। तो जहाँ जहाँ पर भी जो है आपका बीस टीम के लिए होगा वहाँ बीस टीम, और जहाँ यहाँ सिंगल होगा तो सिंगल ही टीम डाल सकते हो, वहाँ मल्टीपल टीम नहीं डाल सकते हो। इसको ध्यान रखना आप। कितना रैंक पर कितना प्राइज मिलेगा उसको जानने के लिए इसके बीच में आप क्लिक कर दो दो करोड़ वाले में, और आपको दिखाएगा कि कितने रैंक पर कितना आपको पैसा मिलेगा। तो देखिए फर्स्ट रैंक पर यहाँ पर कितना है, एक करोड़ है। फिर आपका दूसरा रैंक पर आपका दो लाख पचहत्तर हज़ार है, तीसरा रैंक पर एक लाख दस हज़ार है। उसी तरह से आप आगे भी देख सकते हो किस रैंक पर कितना पैसा आप यहाँ पर जीत सकते हो, ठीक है। तो हम इसको बैक कर लेते हैं। Dream11 में ज्वाइन करना है तो आप यहाँ आ सकते हो इस मेरे वेबसाइट पर और how to join को क्लिक कर सकते हो। आपको मेरा रेफरल कोड मिल जाएगा, इसको आप इस्तेमाल कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वो फॉलो कर लीजिए। Dream11 में ही देख लीजिए, विनर सेक्शन है, विनर्स में जाओगे आप तो आप देखोगे डेली कोई ना कोई व्यक्ति जो है करोड़पति बन रहा है, लखपति बन रहा है। हर मैच में आपको उसका रिपोर्ट यहाँ पर सारा कुछ मिल जाएगा, तो यहाँ पर आके देखने की जरूरत है। दोस्तों जब भी टीम बनाइए पूरा आंख खोल के पूरा नॉलेज के साथ बनाइए और डेफिनेटली जो है अच्छा टीम बनाओगे rank 1 आएगा और आप अच्छा पैसा जो है Dream11 से जीत पाओगे। Thank you दोस्तों।